Hello guys and welcome back to my channel Solo Travelera. तो अभी पूरे भारत में लॉकडाउन का माहौल है और तो हम लोग ना तो ट्रैवल कर सकते हैं, ना तो ब्लॉग बना सकते हैं और सब्सक्राइबर्स भी कम हो रहे थे, तो मैंने सोचा कि घर में ही क्यों ना एक ब्लॉग बनाया जाए। मैंने हाल ही में एक कैमरा लिया है, तो इस ब्लॉग में मैं आपको दिखाऊंगा वो कौन सा कैमरा है, उसका unboxing करूंगा और उनके उसके कुछ फीचर्स भी बताऊंगा। तो लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा। इस कैमरे को मैं अपने vlogging पर्पस में यूज़ करूंगा। अब से डॉक्यूमेंट्री भी आते रहेगी और फ़ोटोग्राफी, cinematography सब में इस कैमरे को यूज़ करूंगा। पहले और मेरे पास कुछ कैमराज है, जैसे Canon two hundred D Mark two, तो वो भी रहेगा और ये न्यूली ऐड हुआ है और आगे और एक दो कैमरा ऐड होंगे मेरे कलेक्शन में और ड्रोन, गिम्बल ये सब भी आएगा। तो गाइज़ ये है मेरा नया कैमरा Sony a7m3, जो कि मैंने एक हफ़्ते पहले लिया है। ये थ्री ईयर वारंटी के साथ आता है और ये बंडल किट है sixty four G B memory card के साथ। तो इस कैमरे में बहुत सारे फीचर्स हैं, जैसे कि इसमें Exmor R Bionz X processor है, H four K H D R shoot करता है डॉल्बी ऑडियो के साथ, WiFi, N F C, Bluetooth, H D M I port सब कुछ है। तो इस कैमरा में six ninety three auto focus point है, ten frame per second, I S O fifty one thousand two hundred तक है। फुल फ्रेम है twenty four point two mega pixel का, eye auto focus, animal auto focus, silent shooting है, steady shot five axis, dual slot दिया हुआ है मेमोरी कार्ड के लिए, टच ऑटो फोकस है, hybrid log gamma, U S B type C और माइक्रो यू एस बी दोनों है और लोकेशन शेयरिंग भी है इसमें। तो इसे मैंने लिया है नोरा फोटो लैब से। इसका Body का प्राइस पड़ा मुझे one lakh forty thousand. Kit lens नहीं लिया है मैंने, मैंने fifty M M one point eight का prime lens लिया है और twenty four seventy two point eight का लेंस ऑर्डर किया है, जो कि लॉकडाउन की वजह से नहीं आया है। ये सेफ्टी इंस्ट्रक्शंस है और ये भी एक मैनुअल बुक है, साइड में रख देता हूँ। ये थ्री इयर्स वारंटी के साथ आता है और ये उसका वारंटी कार्ड है। इंस्ट्रक्शंस और भी दिए हुए हैं। ये एसेसरीज़ का क्यू आर कोड है, इसे स्कैन करके आप ले सकते हैं इसका एसेसरीज़ वेबसाइट में। और ये है वारंटी कार्ड, ये टू इयर्स का है ये वारंटी कार्ड, और ये वाला जो है वो एक्सटेंडेड है।
ये बिल है मेरे कैमरा का one lakh forty thousand plus nineteen thousand lens. चौबीस सत्तर लेंस जो है वो मैंने फ़्लिपकार्ट से ऑर्डर किया है, तो वो अभी तक आया नहीं है। ये एक स्लो चार्जर मिल जाता है हमें और इससे हम डेटा ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं डायरेक्ट अपने लैपटॉप में कनेक्ट करके। तो चलिए बॉक्स को खोलते हैं और कैमरा Body को बाहर निकालते हैं। मैंने इसका लेस पहले से लगा के रखा है, वरना ये ऊपर ही आता है। तो ये है Sony A7mth full frame mirrorless camera, जो कि थर्ड जनरेशन है ए सेवन का। तो ये फुल फ्रेम कैमरा है, four K one twenty frames per second record कर सकता है। और ये टिल्टेबल स्क्रीन है, ओलेड व्यू फाइंडर है। ये डायल दिया हुआ है यहाँ पे आईएसओ चेंज करने के लिए। तो ये कैमरा का चार्जर है, ये फास्ट चार्जर है, ये दो घंटे में बैटरी को फुल चार्ज कर देता है। तो ये मेरा F E fifty M M F one point eight lens है, ई माउंट फुल फ्रेम। ये क्रॉप सेंसर में नहीं लग सकता है। इसका एक साल का वारंटी है और ये इसका मैनुअल है और वारंटी कार्ड भी है। तो ये एफ ई लेंस जो है फिफ्टी वन पॉइंट एट, ये सोनी का बजट लेंस है। ये बहुत ही लाइट वेट कॉम्पैक्ट है और सोनी की ब्रांडिंग आपको हर जगह दिख जाएगी। इसका अपर्चर ब्लेड्स भी कमाल के दिखते हैं और लेंस बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छा है। बंडल में ये मुझे बैग भी मिला है। तो ये जो माइक्रो यूएसबी चार्जर है, इसे आप डेटा ट्रांसफ़र के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और साथ ही इसे चार्ज भी कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे माइक्रो यूएसबी के लिए पोर्ट दिया हुआ है, इसमें आप लगा करके आप पावर बैंक से भी शूटिंग के दौरान भी यूज़ कर सकते हैं और <clears throat> कैमरा ऑफ करके भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इसमें बैटरी लगाते हैं और फिर इसके फंक्शंस देखते हैं। इसका बैटरी बहुत ही पावरफुल है। मिररलेस कैमरास में एक परसेप्शन बना हुआ है कि बैटरी बहुत जल्दी ड्रेन आउट होते हैं। ये इसका डुअल कार्ड स्लॉट है।
तो Sony A7m3 का battery life almost seven hundred ten shots है और व्यू फाइंडर के साथ सिक्स फिफ्टी शॉट्स। तो ये यहाँ पे डायल दिया हुआ है जिसमें सारे मोड्स हैं और ये C one, C two, C three और सी फोर ये सारे कस्टम कीज़ हैं। ये यहाँ पे डायल है जिससे आप आई एस ओ चेंज कर सकते हैं और ये फंक्शन, ये ऑटो फोकस बटन, ये रिकॉर्डिंग बटन और ये जूम इन। ये राइट साइड में कार्ड स्लॉट दिया हुआ है और ये नीचे बैटरी, यहाँ पे आप ट्राइपॉड माउंट कर सकते हैं। ये ओलेड व्यू फाइंडर है और यहाँ पे फ्लैश शू दिया हुआ है। अब इसमें कोई कार्ड नहीं डाला हुआ है। ये शटर स्पीड के लिए डायल दिया हुआ है, शटर स्पीड चेंज करने के लिए, और यहाँ पे एपर्चर चेंज करने के लिए ये डायल दिया हुआ है। अभी तो लेंस अटैच नहीं है इसलिए वो दिखेगा नहीं।
अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Solo Travelera को। स्टे ट्यून्ड, तब तक के लिए गुड बाय।